हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Anju jewellery classes में। तो आज फिर से मैं आपके लिए Fabric Jewellery सेट लेकर आई हूँ कि किस तरह से हम रेडी कर सकते हैं। तो हमें राउंड शेप में कट कर देने हैं 9 पीसेस कार्डबोर्ड के एंड उन्हें फैब्रिक से कवर कर देना है। और उसके बाद हमें फैब्रिक ग्लू लगानी है और उस पर हम मिरर अटैच कर देंगे। और इन्हें फैब्रिक को किस तरह से कवर करना है आप मेरी पिछली वीडियो में देख के सीख सकते हो। तो देखिए मैंने 9 पीसेस रेडी कर लिए हैं एंड गोल्डन चेन के भी 9 पीसेस इक्वल बराबर बराबर कट कर लिए हैं। अब मैंने मेटल ग्लू लिया है, इससे मैं चारों तरफ लगा दूंगी मिरर के, क्योंकि यहाँ पे हमने ये चेन अटैच करनी है। तो मेटल ग्लू पे हमें अच्छे से चेन को राउंड शेप देते हुए चिपका देना है। आप चाहो तो आप सुई धागा का यूज़ भी कर सकते हो यहाँ पे, अगर आपके पास ग्लू ना हो तो। उसके बाद जंप रिंग लेंगे और मैंने गोल्डन घुंघरू बीड्स लिए हैं और 3 बीड्स डाले हैं मैंने, और चेन के लास्ट में हम हैंग कर देंगे इन्हें। और इसी तरह से देखिए बाकी के पीसेस में भी हम हैंग कर लेंगे 3-3 घुंघरू। और फिर से मैंने जंप रिंग लिया है, मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि हमें 3 घुंघरू लेने हैं और लास्ट में हमें इस तरह से हैंग कर देने हैं। जो चेन मैंने चिपकाया है वो मैंने थोड़ा लॉन्ग लिया है ताकि वो हैंग हो सके, तो मैंने थोड़ा लॉन्ग लिया था ये चेन। अब जहाँ से ये चेन हैंग हो रहा है एक घुंघरू वहाँ पर भी मैं लगा रही हूँ, मतलब कि 3 घुंघरू ही लगा रही हूँ और जंप रिंग की हेल्प से। तो बीच में भी अटैच कर दिया है जहाँ से हैंग हो रही है हमारी चेन। अब चेन का एक होल छोड़ते हुए उसके साथ वाले में मैं घुंघरू लगा रही हूँ और फिर से एक होल छोड़ दूंगी चेन का और उसके साथ वाले होल में फिर से हम घुंघरू अटैच कर देंगे। सेम ऐसा ही दूसरी साइड पे भी हमें करना है कि एक होल छोड़ते हुए 3 घुंघरू हमें लगा देने हैं जंप रिंग की हेल्प से, क्योंकि साथ साथ लगाएंगे तो वो अच्छे से फिनिशिंग नहीं आएगी, एक ही जगह पे वो इकट्ठे हो जाएंगे। तो एक होल छोड़ के मैंने लगा दिया है। अब ये मैंने इयररिंग्स बनाए थे पहले, तो यहाँ पे मैं सेम मेटल ग्लू ले रही हूँ। वैसे आप फैब्रिक ग्लू भी ले सकते हो, पर वो सूखने में थोड़ा टाइम लेती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने अटैच कर दिए हैं Studs, तो हमारे इयररिंग्स बन गए हैं, पर थोड़ा सूखने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम मांग टीका बना रहे हैं और यहाँ पर भी मैं जंप रिंग के हेल्प से चेन अटैच कर दूंगी बिल्कुल बीच में। चेन का बीच वाला पार्ट लिया है और उसके होल में से हम ये चेन पास कर लेंगे और जंप रिंग को अच्छे से दबा देंगे। और एक हुक हम ऊपर लगा रहे हैं मांग टीका के ऊपर। तो देखिए ये हमारा तैयार हो चुका है। अब हम नेकलेस बनाएंगे। तो आप चाहो तो जंप रिंग का यूज़ भी कर सकते हो बीच में, बट यहाँ पे मैं सुई धागा का यूज़ कर रही हूँ। तो हमें अच्छे से बराबर रखते हुए इन्हें, ताकि ऊपर नीचे ना हो, ये डिज़ाइन हमारा बराबर ही रहे। तो 4 से 5 बार अच्छे से हमें सुई से इसे पक्का कर लेना है। तो उसके बाद हमें अच्छे से गांठ लगा देनी है। 4 से 5 बार हम ये रिपीट करेंगे धागा को, और उसके बाद हम लॉक कर देंगे धागा और कट कर देंगे। और बाद में आप थोड़ा ग्लू लगा सकते हो इसके ऊपर, ताकि ये हमारा धागा फिर भी निकल ना सके। तो ऐसे ही हम बाकी के पीसेस भी बराबर रखते हुए जोड़ते जाएंगे। अब आप समझ ही गए होंगे कि किस तरह हमें इन्हें जोड़ना है सुई धागा से बराबर रखते हुए। तो देखिए इसी तरह हम बाकी के पीसेस भी हम जोड़ लेंगे। अब ये सारे जुड़ चुके हैं, सारे अटैच हो गए हैं। अब मैंने बैक रोप लिया है और इसे भी मैं सुई धागा की हेल्प से ही जोड़ने वाली हूँ। तो जंप रिंग में से सुई को हम पास कर लेंगे और यहाँ पे भी 4 से 5 बार अच्छे से हम लॉक कर देंगे सुई धागा की हेल्प से, और बाद में हम Thread को कट कर देंगे। और थोड़ा ग्लू हम यहाँ पर भी लगा सकते हैं ताकि धागा निकले ना, क्योंकि धागा वहीं पे अटैच हो जाता है अगर हम ग्लू लगाते हैं, फैब्रिक ग्लू। तो सेम दूसरी साइड पे भी। तो देखिए नेकलेस हमारा बन गया है। अगर पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।